दोस्तों, बात है 30 दिसंबर की। हमने नए साल की शुरुआत के पहले चर्चा करी थी इसी थंबनेल के साथ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की। दर्शकों का कहना था कि भाई साहब कोई भविष्य का स्टॉक बताइए, तो हमने कहा हम कौन होते हैं बताने वाले, Modi साहब बताएंगे ना। तो तब डिफेंस सेक्रेटरी ने कहा था कि भाई साहब हमें HAL को दुनिया की टॉप 10 कंपनियों में शामिल करवाना है। दोस्तों तब से लेकर आज तक 6-7 दिन गुजर चुके हैं और अब आंखें मीड़ते मीड़ते आ रही है कौन, UBS, दिग्गज ब्रोकरेज है। उनका कहना है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स की री रेटिंग होने वाली है, ठीक वैसे ही जैसे BHEL की हुई है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को उन्होंने 3600 का टारगेट दिया है। आज पब्लिक जनाब टूट पड़ी है HAL के ऊपर। शेयर 4-5% के साथ अभी ट्रेड कर रहा है। पॉइंट दोस्तों यह है कि जो लोग अब HAL को खरीद रहे हैं उनसे हमारा सवाल है कि भाई साहब आपको UBS की बात बड़ी पसंद आ गई, मतलब डिफेंस सेक्रेटरी जब बोल रहे थे 6 दिन पहले, तो मतलब आपको उस बात पर भरोसा करने में क्या दिक्कत थी? अगर कर लेते तो अभी 8-10% के प्रॉफिट पर बैठे होते। एनीवेज दोस्तों, मुद्दे की बात यह है कि अब चूंकि पब्लिक की आपाधापी मची हुई है, चढ़ चढ़ के वो खरीद रहे हैं, तो हम इस पर नेगेटिव व्यू देंगे तो लोग वाग हम पर चिल्लाने लगेंगे कि तुम यार नकारात्मक मानसिकता से पीड़ित हो। अरे भैया जी कहाँ नेगेटिव मेंटेलिटी है, 6 दिन पहले तो हम बोल रहे थे खरीद लो खरीद लो HAL को। किंतु दोस्तों दिक्कत सिर्फ इसी बात से है कि जो खबरें पहले से हम लोग चर्चा किए हुए बैठे हैं, अखबारों में जो खबरें छप चुकी हैं, उन खबरों को अगर कोई गोरा बोल दे तो हम लोग उस पर भरोसा करने लगते हैं। आप स्वयं देख लीजिए, UBS का कहना है कि HAL ने अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ा दी है, ये भैया ज्यादा तेजस लड़ाकू विमानों का उत्पादन करेंगे। तो आप में से जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अपन लोगों ने डिस्कस किया है ना ये कि भैया जी 8 की जगह 21 जो है प्रतिवर्ष तेजस लड़ाकू विमान बनाएंगे। लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर हो गया, लाइट अटैक हेलीकॉप्टर हो गया, प्रचंड हो गए, इन सबका उत्पादन करना है। भारतीय वायुसेना को, नौसेना को इन हवाई जहाजों की, इन हेलीकॉप्टर्स की जरूरत पड़ेगी। हमारे एक नहीं अनेक दुश्मन हैं पड़ोस में, भाई साहब मित्र कौन है आप ये बताइए। तो HAL का धंधा बढ़ता ही रहेगा। वर्तमान में HAL की जो ऑर्डर बुक है वो 80,000 करोड़ की है। UBS का कहना है 3 गुना हो जाएगी, तो वो तो स्वाभाविक है ना। ये जो अपने लोकल मैन्युफैक्चरिंग है वो बढ़ा रहे हैं। पहले तो भैया जी मुंह उठाया, सब इंपोर्ट कर लिया, लेकिन Modi साहब तो भाई साहब बहुत कड़क हैं। उन्होंने कह दिया है कि तुम खुद बनवाओ, खुद नहीं बना सकते तो प्राइवेट कंपनी से बनवाओ, लोकल सोर्सिंग बढ़ाओ। तो HAL भी बढ़ेगा, HAL के सप्लायर्स भी आगे बढ़ेंगे, सबको मुनाफा होगा HAL के बढ़ने से। एल एन टी हो गया, आजाद हो गया, पारस डिफेंस जैसी तमाम कंपनियां हैं जो कि सप्लायर्स बन सकती हैं HAL की। तो हमारा पॉइंट यह है कि HAL को ग्रो करना है, ये बात आपको समझ में आ गई। अब आप चार्ट देख लीजिए, अभी पब्लिक को खरीदने दीजिए। अगर आपको फ्रेश खरीदारी करनी है, कंपनी पसंद है तो भाई साहब श्री गणेश कर दीजिए, थोड़ी बहुत क्वांटिटी उठा लीजिए, परंतु मंतव्य आपका ऐसा होना चाहिए कि गिरावट में आप खरीदेंगे, जैसे हमारे विद्यार्थी खरीदे हुए हैं। नीचे नीचे सपोर्ट कहाँ है भाई साहब? तो सपोर्ट है अपना 2700 के लेवल पर, फिर नीचे सपोर्ट है 1900 के लेवल पर। तो 2700 से 1900 बीच में करीबन आप 2500 2400 मान लीजिए। तो हर गिरावट HAL के शेयर में खरीदारी का मौका है। तो हमें भागती बस को नहीं पकड़ना है, धीरे धीरे आराम से एक्यूमुलेट करना है। जब माल ठंडा हो रहा हो, अखबार में खबरें ना आ रही हो, तब स्ट्रेटजिकली धीरे धीरे अच्छा माल सस्ते दाम पर खरीदते रहें, ताकि आपकी एवरेज बाइंग प्राइस नीचे रहे। उछाल आएंगे, ऑर्डर्स आएंगे, तो भैया जी शेयर तो चढ़ना ही चढ़ना है। इसलिए ये एसआईपी स्टॉक बन चुका है और UBS ने कंपैरिजन किया है BHEL से HAL का। लेकिन दोस्तों BHEL की कोई हैसियत नहीं है HAL के सामने। HAL अलग कंपनी है, इसकी री रेटिंग होगी तो BHEL से ज्यादा होगी। परंतु दोस्तों ये खरीदने बेचने की जो कला है वो जरूर सीखिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा। हाँ दोस्तों, ये बात जरूर है कि सिक्योरिटी मार्केट है भैया जी, कोई चीज ऐसी नहीं होती कि जिसमें रिस्क ना हो, इसलिए रिस्क लेने की अगर क्षमता हो तभी निवेश कीजिएगा, नहीं तो दुआ सलाम कर लीजिएगा।